नमस्कार दोस्तों, Indian agri vlog YouTube channel पर मैं गौरांग और आप सभी को फिर से एक नए वीडियो में स्वागत करता हूं। दोस्तों आज इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि मचान फार्म से रिलेटेड जितना सारा ठंडे में प्रॉब्लम होता है, ठीक है, विंटर सीजन अभी चल रहा है और हमारे यहाँ पे तापमान का अगर बात करें तो 10 डिग्री से नीचे आ जाते हैं तापमान। तो इस समय किस तरीके से मचान फार्म में, एक मैं मचान फार्म में आ गया हूँ और इसी फार्म में किस तरीके से मेंटेन किया जाता है ठंडे को, और बर्ड्स का एज का बात करें तो 21 दिन हो चुके हैं और इस समय किस तरीके से मेंटेन इन्होंने करते हैं वही चीज़ मैं आज आप लोगों को दिखाऊंगा। तो दोस्तों इसी, अ, इसी फार्म का मैंने बंगाली वाला मेरा जो चैनल है उसमें मैंने वीडियो बनाया था। सबसे पहले मतलब हमारे इलाका जितना सारा मचान फार्म है सबसे पहले इसी फार्म को बनाया गया था और इसी फार्म में आ, सबसे पहले इसी फार्म को देखते हुए सभी फार्म ने मतलब धीरे धीरे मचान फार्म में आने लगा। तो आज इस फार्म का पूरा स्ट्रक्चर आप लोगों को मैं दिखाऊंगा और आ, किस तरीके से मेंटेन ठंडा में किस तरीके से मेंटेन किया जाता है वो चीज़ भी आज आप लोगों को देखने को मिलेगा। तो वीडियो में बिल्कुल लास्ट तक बने रहिए और चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। तो दोस्तों यही है वो फार्म और इसी फार्म का बात करते हैं। तो चलिए फार्म के अंदर चलते हैं, फार्म के अंदर जाके देखते हैं कि किस तरीके से यहाँ पर ठंडे के समय में मेंटेन किया जाता है। सबसे पहले बाहर का सिस्टम मैं देख लेता हूँ। बाहर जो देख पा रहे हैं ये पॉलीथीन से ढके हुए हैं साइड में पूरा, और ये जो नेट देख पा रहे हैं इसी नेट से बोर्डिंग किया गया था। और ये है गेट, एंट्री गेट। चलिए अंदर चलते हैं और अंदर आते ही जो दोस्तों देखने को मिलते हैं कि अंदर और एक पॉलीथीन से एकदम पूरा घर जैसे बना दिया है और इसके अंदर चलते हैं। और इसके अंदर आते ही जो देखने को मिलता है दोस्तों ये है मचान फार्म। देख पा रहे हैं मचान फार्म का स्ट्रक्चर किस तरीके से है और एकदम सिंपल सा प्रोसेस इन्होंने बनाया है। दोनों साइड वहाँ पर भी और इस पर भी, मिडिल में भी और इस साइड में भी जाने आने का रास्ता छोड़े हैं। ये सेटअप है। तो दोस्तों मैं उनसे बात करके यही चीज़ जाना हूँ कि ठंडा के समय में जो है सबसे ज़्यादा इसमें प्रॉब्लम होता है, क्योंकि बर्ड्स जो है जब भूसी में रहते हैं उस समय क्या होता है कि बर्ड्स का बॉडी में जो है वो भूसी रहने के कारण वो आ, मतलब गर्मी में रहते हैं, गर्म हो जाते हैं। बॉडी जब नीचे रहते हैं तो बर्ड बर्ड्स थोड़ा सा गर्म रहते हैं। लेकिन यहाँ पर जब बर्ड्स रहता है ना तो इसमें क्या होता है कि बर्ड्स जो नीचे जो है वो हवा लगते हैं बर्ड्स को बॉडी में, तो इसके कारण ठंडा बहुत ज़्यादा लगते हैं इस, इस सभी बर्ड्स को। और, और एक चीज़ इन्होंने बताया कि किसी तरीके से भी फार्म के अंदर हवा नहीं आना चाहिए, ठीक है। देख पा रहे हैं वहाँ पर भी गैप दिया हुआ है और थोड़ा-थोड़ा गैप जो है वो भी नहीं होना चाहिए ताकि बाहर का हवा फार्म के अंदर नहीं ना आ सके।
तो इनका कहना है कि बर्ड्स का एज हो चुका है 21 दिन और यहाँ पर तेरह सौ उन्होंने बर्ड्स लिया था, ठीक है, तेरह सौ बर्ड्स लिया था और अभी इनका जो मोर्टेलिटी हो गया है 100 बर्ड्स का मोर्टेलिटी अभी तक हो गया है, मतलब मोर्टेलिटी काफ़ी हाई है। तो ठंडे के समय में मतलब उनका कहना है कि एक ही लॉट में प्रॉब्लम है वो अभी इस समय आप सोच सकते हैं कि आ, ते आप सोच सकते हैं कि अभी हमारे यहाँ पर टेम्परेचर का बात करते हैं 10 डिग्री से नीचे लगभग पाँच छः सात आठ ऐसा टेम्परेचर रहता है। तो इतना कम टेम्परेचर में सोच सकते हैं कि किस तरीके का ठंडा हो सकते हैं। फिर भी बर्ड्स का क्वालिटी आप लोग देख सकते हैं। तो इस तरीके का बर्ड्स का क्वालिटी है। लोगों को यही चीज़ दिखाना चाहूँगा आज कि एक मचान फार्म जो है काफ़ी यहाँ पर दिक्कत आते हैं ठंडे के समय में। तो इसीलिए ठंडे के समय में जो है इनका कहना है कि अगर नहीं लेंगे बर्ड्स तो ही बेहतर है, मतलब एक लॉट खाली, ठीक है। तो इस तरीके से इनका सेटअप काफ़ी अच्छा लगा मुझे देख के। और हमारे यहाँ पर ऐसा बहुत कोई फार्मर है जो अभी मचान फार्म जो है इसको तोड़ दे रहे हैं, मतलब ठंडा मेंटेन नहीं कर पा रहे हैं, बीट को मेंटेन नहीं कर पा रहे हैं। बीट देख पा रहे हैं नीचे जो बीट आप लोग देख पा रहे हैं, ये सारे बीट इन्होंने मैनुअली साफ करते हैं, कोदाली से साफ करते हैं इसको। तो इस तरीके से अब इसका बोर्डिंग का बात करते हैं कि बोर्डिंग यहाँ पर इन्होंने किया था बोर्डिंग। और बोर्डिंग इसमें जो जाली होते हैं, मछली पकड़ने का जो जाली होते हैं, वो जाली इसके ऊपर दिया था और जाली दे के फिर उसके ऊपर भूसी, भूसी के ऊपर इन्होंने बोर्डिंग किया था। तो और एक इनका कहना है कि जब बोर्डिंग किया था, बोर्डिंग जब भी तो मतलब बोर्डिंग उठ, उठाए हैं उस समय मोर्टेलिटी ज़्यादा हुआ था। बोर्डिंग को जब ही उठाया है उस समय जो बर्ड्स को ठंडा बहुत लग गया था और ठंडा होने के कारण बर्ड्स का मोर्टेलिटी भी हो गया था ज़्यादा। तो ये है सेटअप दोस्तों, कैसा लगा? अगर अच्छा लगते हैं तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए और ड्रिंक का सेटअप भी देख लीजिए, ड्रिंक का सेटअप ऐसा है। तो ठीक है दोस्तों, मिलते हैं अगले और नए एक वीडियो के साथ। तब तक के लिए अच्छे से रहिएगा, खुश रहिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद।